जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल। मनुष्य साधना करने के लिए बहुत भटकता है, उसे साधना प्रारंभ कहाँ से करना चाहिए, ये सबसे बड़ी समस्या होती है। माँ जगतजननी आद्यशक्ति भवानी की कृपा से आपको आज हम एक ऐसा रास्ता बता रहे हैं कि मनुष्य साधना मार्ग पर कभी भटक नहीं सकता। अगर इस रास्ते पर चल लिए तो आपको गुरु भी मिल जाएंगे। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वतवासिनी त्वम देवी जगत माता योनि मुद्रे नमस्तुते। कामाख्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिय काम नाम देही मैं नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते। योनि मात्र शरीराय कुंजवासिनी कामदा रजस्वला महातेजा कामाक्षी ध्यायताम सदा। कामप्रिया कामरता कामा काम स्वरूपिणी कामिनी कामिनी काम्या कामुका कामचारिणी काम बीज स्थिता काम पीठ निवासिनी <coughs> कामदा कामहा काली कपाली करालिका। ओम मृत्युंजय महादेव त्राहि माम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधने। तो माँ भगवती जगत जननी के चरणों में और परमपिता परमात्मा के सामने इस शरीर को सर्वस्व समर्पण अर्पण करते हुए आपको अब साधना मार्ग की एबीसीडी कहाँ से स्टार्ट करें आज वह बताने वाले हैं। <clears throat> तो हमारे पास ऐसे बहुत से मनुष्यों का, बहुत से जो साधना करना चाहते हैं, स्त्री पुरुष बच्चे, बच्चियां भी शामिल है उसमें, वो साधना शुरू करना चाह रहे हैं परंतु उन्हें कोई गुरु नहीं मिलता। आज के ज़माने में सभी पढ़े लिखे हैं, सब बहुत पढ़ लिख गए, और मैं तो कहूँगा ज़्यादा पढ़ लिख गए, परंतु वो वो वाली चीज़ पढ़ी, भौतिकवादी चीज़, उनने सांसारिक चीज़ पढ़ी, आध्यात्मिकता को नहीं पढ़ा उनने। और आध्यात्मिक नहीं पढ़ने की वजह से उनके जीवन में उनको गुरु की प्राप्ति नहीं होती है। तो मनुष्य को साधना के मार्ग पर चलने के लिए गुरु की आवश्यकता होती है।
और बिना गुरु के समझ में नहीं आता है कि शुरू कहाँ से करें। बिना दीक्षा के उन्नति का मार्ग कैसे मिलेगा? ये बड़ी समस्या होती है। तो वह तथाकथित कहूँगा मैं, अब शब्द का प्रयोग कर रहा हूँ, तथाकथित गुरुओं के चक्कर में फंस जाता है। अब कौन से गुरुओं के चक्कर में फंस जाता है? जो ये व्यास गद्दी पर बैठ जाते हैं, जिन्हें केवल भागवत जी के अलावा कुछ नहीं आता है। और भागवत जी की भी वो केवल रटी रुटाई केवल बीस कहानियाँ आती है, बाकी उन्हें तो स्त्रियों और पुरुषों को नचवाना आता है। स्वांग करवा लेते हैं, झांकी वाले को बुला लेते हैं, स्टेज पर नचवा लेते हैं, तबला हारमोनियम बजवा लेते हैं, नागिन धुन बनवा बजवा लेंगे। ऐसे गुरु घंटालों के चक्कर में फंस जाता है। <clears throat> या फिर कुछ गुरु ऐसे भी बैठे हुए हैं जो पेड प्रमोशन के माध्यम से अपना प्रचार प्रसार करते हैं और उनके चक्कर में वो फंस जाता है और जिसकी वजह से वो जिंदगी भर भटकते रहता है। यानी ऐसे गुरु जिनने कभी जिंदगी में साधना नहीं की, ऐसे मनुष्य भी मनुष्यों को साधना करवाने लगे जो कभी उस रास्ते पर चले नहीं, जिनने कभी उसकी पढ़ाई नहीं की। एक डॉक्टर है, यदि एक डॉक्टर बन जाए पैसे दे करके, फर्जी डिग्री लेकर के बैठ जाए, तो क्या वो किसी को डॉक्टरी की पढ़ाई करा सकता है? नहीं करा सकता। एक इंजीनियर है, फर्जी डिग्री लेकर के बैठ जाए, तो क्या वो अपने स्टूडेंट जो आएँगे उसको इंजीनियरिंग नहीं सिखा सकता, क्योंकि उसे तो एबीसीडी भी नहीं मालूम है। इसी प्रकार से ये साधना लाइन में आजकल अभी वर्तमान अवस्था की बात करें तो इस प्रकार के पेड प्रमोशन वाले गुरु लोगों का भी बहुत ज्यादा जमावड़ा हो गया। और मनुष्य के पास जो है मोबाइल होता है, वो मोबाइल खोलते से एक के बाद एक के बाद एक कई गुरु उसको दिखने लग जाते हैं और बस उस मकड़ जाल में वो फंस जाता है, उस इंद्र जाल में एक तरीके से फंस जाता है और सिवा उसे भटकने के कुछ भी नहीं मिलता। सही गुरु तक वह नहीं पहुँच सकता जब तक कि वो साधना के मार्ग में चलने के पहले विधि विधान से अपनी दिनचर्या अपना फिक्स करें।
तो यदि आपको कोई गुरु समझ में नहीं आ रहा है, ऐसे व्यक्ति को गुरु बनाओ जो साधक हो, साधक, जो उस रास्ते पर चल करके ईश्वर की प्राप्ति कर रहा हो या ईश्वर की कुछ हद तक प्राप्ति कर चुका हो, उस ऊर्जा की प्राप्ति कर चुका हो जो अदृश्य रूप से है। तो आज हम आपको एक ऐसे ही साधारण सिंपल तरीका बता रहे हैं कि आपको उचित गुरु भी कैसे मिलेगा और आपको अपने इष्ट की कृपा कैसे प्राप्त होगी। ये सभी साधक किसी भी को इष्ट अपना बना ले या बनाते होंगे तभी तो साधना लाइन में आएँगे, चाहे उसमें देवी हो, सात्विक हो, चाहे तामसिक हो, चाहे हनुमान जी हो, चाहे भैरव जी हो, अधिकतर इन्हीं की ही सिद्धियाँ की जाती है। कोई दस महाविद्या की सिद्धि करता है तो कोई शमशान की सिद्धि करता है, और जहाँ भी साधना शब्द आ जाता है वहाँ पर गुरु होना अत्यंत आवश्यक होता है। परंतु आपके पास गुरु नहीं, परंतु आपकी मुमुक्षु है, आपकी आत्मा तड़प रही है साधना करने के लिए, तो आपको क्या करना चाहिए? तो एक तो रोजाना नित्य सूर्योदय से डेढ़ घंटा पहले आपको उठ जाना है और जग जाना चाहिए, और पूर्व दिशा की ओर मुंह करके भगवान सूर्य को प्रणाम करना चाहिए। यानी कहने का अर्थ यही कि एक साधक मनुष्य की A for B for C for A B C D यदि अ आ इ ई उसे सिखाई जाए तो सबसे पहले मनुष्य को ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाना चाहिए। ब्रह्म मुहूर्त का मतलब होता है सूर्य उदय जब होता है उसके डेढ़ घंटा पहले का समय जो होता है ब्रह्म मुहूर्त होता है, उसमें उठ करके नहा धो करके फ्रेश होकर के उसे ईश्वर आराधना में लीन होना है। तो रोजाना सूर्य उदय के डेढ़ घंटा पहले जगना शुरू करें, आदत डाल दें अपनी, और उठ करके नहा धो करके पूर्व दिशा की ओर मुंह करके जहां से सूर्य नारायण भगवान उदित होते हैं, क्योंकि पूर्व दिशा से ही आपके पास वो किरणें प्राप्त होगी जो आपको होना चाहिए। तो पूर्व दिशा में भगवान सूर्य को प्रणाम करो तथा उनसे अपने इष्ट की कृपा और प्रसन्नता सूर्य नारायण भगवान से मांगना चाहिए, क्योंकि जब सूर्य नारायण भगवान से आप मांगेंगे तो आपको पितरों की कृपा भी प्राप्त होगी। ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य श्रीम ओम ह्रीं ह्रीं ओम नमः शिवाय ह्रीं ओम ओम घृणी सूर्याय नमः या ओम आदित्याय विद्महे, इस प्रकार के जो मंत्र हैं उनको प्रणाम करें। इस मंत्रों को बोल करके और जल चढ़ाएं।
उसके बाद पंचोपचार विधि से पंचदेव की पूजा की जाती है। जो पंचदेव की पूजा, जैसा कि हमें कहता हूं कि घर में केवल पंचदेव के अलावा अन्य देवता नहीं होना चाहिए। पंचदेव में गौरी गणेश यानी गणेश जी की पूजा करें, विधि विधान से करें। मां भगवती दुर्गा जी की पूजा करें, ठाकुर जी की पूजा करें। ये पंचदेव के अंतर्गत आता है। और सूर्य नारायण भगवान की पूजा करें, चार, और एक अपने इष्ट देवता की पूजा कर लें, कुल देवी देवता की पूजा कर लें। तो पंचोपचार विधि से पंचदेव की पूजा करना है। ठाकुर जी की पूजा यानी विष्णु जी की पूजा करना है आपको। और उसके बाद में अपने इष्ट का केवल नाम मंत्र से, इष्ट देव का कोई भी एक नाम ले लीजिए, उनका आह्वान करें तथा पंचोपचार पूजा की भी करना चाहिए। मैं यहां मंत्र की बात बिल्कुल भी नहीं कर रहा, क्योंकि मंत्र करने का मतलब हो गया है आपको गुरु दीक्षा से प्राप्त मंत्र ही जप करना है, अपने इष्ट का भी। तो उनका नाम से आप जप करना चालू करें, नाम ले लें, ओम गम गणपते नमः, ओम गणपते नमः, ओम गणपते नमः, ओम गणपते नमः, ऐसा। यदि गणपति जी की साधना करना हो तो ओम दुर्गाय नमः, ओम दुर्गाय नमः, ये नाम मंत्र है। इसको मंत्र की परिभाषा में नहीं लिया जाता है, केवल नाम बोलना है। तो नाम मंत्र से आपको आह्वान करना है, पंचोपचार पूजा करना है। इसके बाद में अपने इष्ट, जिनको भी आपने इष्ट बनाया हुआ, जिनकी साधना करना चाहते हो जीवन में, उनका शत नाम स्त्रोत दस बार या ग्यारह बार या सत्ताईस बार पढ़ना चाहिए। शत यानी सौ, शत यानी सौ, यानी कि अष्टोत्तर शतनाम जो होता है उसको उस स्त्रोत का पाठ अवश्य करना चाहिए, क्योंकि नाम है, नाम लेने में कोई प्रतिबंध नहीं है। अष्टोत्तर शतनाम लेने के लिए किसी गुरु की आवश्यकता नहीं है, कोई दोष नहीं लगता है, इसलिए अष्टोत्तर शतनाम का पाठ करना चाहिए। और कम से कम मैं तो कहूँगा सत्ताईस बार करो यदि आप साधना लाइन में उतर रहे हो तो। और फिर आपको उसी अपने इष्ट का सहस्त्र नाम स्त्रोत, क्योंकि ये भी स्त्रोत है, नाम ले रहे हैं हम, कोई मंत्र नहीं बोल रहे हैं, इसलिए सहस्त्र नाम स्त्रोत का भी पाठ करना चाहिए, एक बार कम से कम करो। उसके बाद इष्ट का कोई भी नाम जो दो अक्षर या तीन अक्षर का हो, उसका लगातार आपको जप करना चाहिए। यानी कंटिन्यू कम से कम दस बीस हजार आपको जप कर लो। एक बार जो नाम आप निश्चित कर लोगे उसे बदलना नहीं है, उसी का ही नाम का आपको जप करना है। दो अक्षर का भी हो सकता है, तीन अक्षर का भी हो सकता है, पांच अक्षर का भी नाम ले सकते हो, कोई बात नहीं। फिर यदि अपने इष्ट देवता की चालीसा उपलब्ध हो तो चालीसा का पाठ करें। उसके बाद में क्षमा प्रार्थना अवश्य बोलें। उसके बाद उनकी आरती अवश्य करें कपूर से, और तुलसी जी को प्रणाम करें, घी का दीपक अवश्य लगाएं तुलसी जी के सामने, और सूर्य नारायण भगवान को जल अवश्य चढ़ाना, अर्घ अवश्य देना चाहिए। <clears throat> और किसी भी वैदिक मंत्र से भी आप बचो, मतलब मंत्र तो बोलना ही नहीं आपको, क्योंकि मंत्र बोलने का मतलब हो गया है आपको दीक्षा लेना, या नाम की बात कर रहा हूं मैं। इस तरीके से रोजाना आपको साधना करना है और कंटिन्यू करते रहो, कुछ मत सोचो, क्योंकि आप नाम मंत्र की साधना कर रहे हो। गुरु भी आपको इष्ट स्वयं दिलाएगा, आपको एक ऐसे जगह ले जाएगा, ऐसे मार्ग पर पहुंचा देगा जहां पर आपको गुरु खुद दिखने लग जाएगा। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि जब ये साधना करते हैं तो अपना इष्ट जो है वह खुद ही गुरु रूप में स्वप्न में आकर के आपको मंत्र प्रदान करते हैं। तो इस प्रकार से यह तरीका उन साधकों के लिए है जो कि मन में गुरु को बना नहीं पा रहे हैं, या गुरु नहीं मिल पा रहा है, या अपने अनुसार गुरु नहीं मिल पा रहा उन्हें जैसा चाहिए वैसा। तो इस प्रकार के ये नाम मंत्र की साधना से निसंदेह बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका कल्याण होगा ही होगा, और गुरु खुद वह शक्ति आपका गुरु बन करके आपको बीज मंत्र कह लीजिए स्वप्न में अवश्य प्रदान करेगी। जय माता दी, जय माँ कामाख्या करके देखें और अन-, अपना अनुभव मुझे अवश्य शेयर करें, ताकि आपको जीवन में पता लग सके कि मैं कितना सही बोल रहा हूं। बस ऐसे कि ये सब प्रारंभ करने के पहले शुभ मुहूर्त देख लें, किस दिन से प्रारंभ करना है उस दिन से ये कार्य प्रारंभ करें और नियमित रूप से करें। कुछ भी हो जाए हमें ये करना है या नहीं करना है, मतलब सीधी सीधी बात यह है कि ब्रह्म मुहूर्त के डेढ़ दो घंटे पहले आपको उठ जाना है, अपना बिस्तर छोड़ देना, क्योंकि जो बिस्तर होता है यह आलस्य का कारक होता है, यह शोक होता है बेसिकली बिस्तर।
बेसिकली बिस्तर जो है एक सूतक पातक का इंडिकेशन भी देता है, इसलिए उस पर एक बार उठ गए तो दोबारा से अपने बिस्तर पर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वहां पर सिर्फ सोने के लिए जाना चाहिए। यदि किसी मनुष्य को ये करते समय कोई तकलीफें आती हो तो मान के चले राहु आपको ये काम नहीं करने दे रहा है। यह अजम्पशन लेते हुए चांदी का हाथी, ठोस चांदी का हाथी अपने गले में धारण कर लेना चाहिए। यदि आपको ठोस चांदी का हाथी छोटा, छोटी साइज का नहीं मिलता तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, देवराधा ट्रस्ट से संपर्क कर सकते हैं, वह हाथी अवश्य आपको प्रदान किया जाएगा, जो कि पूजा पाठ किया हुआ है। Seven nine eight seven two three seven double eight five पर आप वह हाथी प्राप्त कर सकते हैं। और किसी को भी जिंदगी में यदि सफलता नहीं मिल रही हो, कार्य करते हैं पर सफलता नहीं मिलती है, परिश्रम करते हैं पर सफलता हाथ नहीं आती है, मेहनत करते हैं पर सफलता नहीं मिलती है, पराक्रम भंग योग लग जाता है एक तरीके से, तो भी हर मनुष्य को गले में चांदी का ठोस हाथी अवश्य पहनना चाहिए। इससे राहु का प्रभाव कम होता है, केतु का प्रभाव कम होता है। तो ये थी आज साधना के बारे में आपको विशेष जानकारी। यदि किसी को साधना करना हो तो देवराधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से संपर्क कर सकते हैं। किसकी साधना करना चाहिए ताकि हम सफल हो सकें, इसके लिए भी जन्म पत्रिका के अनुसार जो ग्रह होते हैं, नक्षत्र होते हैं, राशि होती है, लग्न होता है, उसके अनुसार निश्चित किया जाता है, निर्धारित किया जाता है कि आपका इष्ट कौन है, किस की साधना करेंगे तो आपको सफलता प्राप्त होगी। यह उस जन्म लग्न चार्ट से पता लगाया जा सकता है। तो यदि आप ये पूछना चाहते हैं तो भी आपको अपना पहले अपना नाम अवश्य बता दें, क्योंकि हमारे पास फ़ोन तो बहुत से आते हैं, मैसेजेस भी बहुत आते हैं, पर हम जवाब नहीं दे पाते हैं क्योंकि व्यक्ति अपना नाम ही नहीं बताता है। तो पहले तो अपना पूरा परिचय दें, किस शहर में रहते हो, क्या गोत्र है, माँ का नाम क्या है, अपनी लग्न चार्ट भेजें या जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान भेजें और अपने इष्ट का निर्धारण अवश्य कर लें। उसके बाद साधना प्रारंभ करें और शुभ मुहूर्त में करना है। अब कौन से मुहूर्त में करना चाहिए, इसके लिए भी आप देवराधा ट्रस्ट से संपर्क कर सकते हैं। हम आपको साधना कराने के लिए हर प्रकार से प्रयत्नशील हैं कि आप जो मेहनत करें उसका फल आपको प्राप्त हो। इसके लिए मुहूर्त भी देखना होता है, वो मुहूर्त भी आपको बता सकते हैं। किसकी साधना करना है वो भी हम आपको बता सकते हैं, और आपको साधना में सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी इस जन्म में, मतलब पिछले जन्म में आप साधना से संबंधित पुण्य करके आए हो या नहीं आए हो, यह भी हम आपको बता देंगे।
इन सब का बताने के लिए शुल्क अवश्य लागू होता है। किसी भी सलाहकार से सलाह लेते समय, किसी डॉक्टर से सलाह लेते समय, किसी गुरु से सलाह लेते समय, किसी शिक्षक से सलाह लेते समय फ्री में कोई भी सलाह नहीं लेना चाहिए। किसी वकील से भी सलाह लेते हो तो आपको फीस देना होती है। तो किसी भी बड़े बुजुर्ग व्यक्ति से उनका अनुभव यदि आप लेते हैं तो उनको उनका मान सम्मान स्वरूप राशि अवश्य भेंट करना चाहिए, अन्यथा गुरु दोष लगता है और फिर आपका गुरु खराब हो जाएगा। और जब गुरु खराब हो जाता है तो ये साधना मार्ग में रोड़े अटकाने का काम करता है। आप जरा से पैसे के चक्कर में अपनी साधना में बहुत बड़ी दीवार खड़ी कर देते हैं और व्यक्ति सोचता मैंने तो फ्री में ले लिया उनसे, फ्री में सीख लिया मैंने, जबकि ऐसा नहीं होता। आप अपने ही रास्ते में कांटे बोने का काम करते हो। तो शायद अब समझ में आ गया होगा कि एक दुकानदार भी फ्री में आपको मिठाई नहीं देता है, एक डॉक्टर भी आपको फ्री में कंसल्टेंसी नहीं देता है, तो क्यों आप एक ज्योतिषी से यह आशा रखो कि वह भी आपको फ्री में ज्योतिष से संबंधित आपको दिशा निर्देश बता दे। इससे गुरु खराब हो जाता है और गुरु खराब होने पर निश्चित तौर से जीवन में कष्ट की प्राप्ति होती है। तो गुरु खराब नहीं करें, गुरु तो और उच्च का करना चाहिए। तो गुरु उच्च का करने के लिए पीपल की पूजा करना चाहिए। गुरु ऊंचा करने के लिए श्री हरि विष्णु जी की पूजा करना चाहिए। गुरु उच्च का करने के लिए मंदिर में सेवा करना चाहिए। गुरु उच्च का करने के लिए मंदिर में झाड़ू लगाना चाहिए। गुरु उच्च का करने के लिए मंदिरों में दीपक लगवाना चाहिए। गुरु उच्च का करने के लिए मंदिरों में कलर करवाना चाहिए। गुरु उच्च का करने के लिए मंदिर में सेवा करने वाले जो ब्राह्मण लोग होते हैं, जो पुजारी होते हैं, उनकी सेवा करो यथाशक्ति यथा योग्य अपनी सामर्थ्य के अनुसार। तो आपका गुरु भी उच्च का होगा, तो आपको गुरु जल्दी प्राप्त होगा। जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय श्री महाकाल महाराज। माँ भगवती जगत जननी आद्यशक्ति भवानी और परमपिता परमात्मा आपको सुखी रखे, स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे, यश दे, कीर्ति दे और मान सम्मान दे। और सबसे बड़ी बात है, आपको सद्बुद्धि प्रदान करें कि आप इस साधना मार्ग में चलें तो थोड़े बहुत कांटे उठ सकते हैं, उन कांटों को सहन करने की शक्ति प्रदान करें। माँ भगवती जगत जननी आद्यशक्ति भवानी आह्लादिनी शक्ति कष्ट निवारिणी दुख निवारिणी महिषासुर मर्दिनी चंड मुंड नाशिनी सिंह वाहिनी क्लेश नाशिनी पापनाशिनी दुरितापहारिणी शत्रु संग विदारिणी आपका कल्याण करें। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।